वेलकम फ्रेंड युक्ति आई इसकी सौलाइन प्रेटफॉर्ण पर मैं अमरविंद आप लोग का श्वागत करता हूँ आज बार अक्टूबर है तो दैनिक जारुन के राष्टे संसकर निउज पेपर में आप लोग के लिए पी टी मेंस और इंटिव्यू और इन कौन-कौन से निउज को कभर किया गया है जो यूपी एस्सी और स्टेट पीसियस के अस्परेंट के लिए महत्पूर्ण होगा शाथ ही साथ जितने भी गौर्मेंट कंपटेटिव एक्जाम आप लोग भरते हैं उसका फॉर्म फिलब करते हैं उससे रिलेटेड जो पी टी फेक्ट है उस पर भी हम लोग चर्चा करते हैं चलेंगे आगे आगे हम उसको सभी मेन पार्ट और सब पार्ट पर विस्तितु अब ट्रेड डिश्नर विवर दोनों चैनल को जरूर्ट शेयर कीजिए अपने सारे सर्कूलेट ग्रूप जितने होते हैं अपने मित्र को सर्कूल को आप सेयर कर सकते हैं साथ ही साथ कॉमेंट करना महत्पून सुझाओ देना न भूले ताकि हम लोग उस दिसां में काम कर स के लिंक किया जाता है जिसमें आप लोको एब का लिंक होगा तो एब में बहुत से टेस्ट आप लोगों को लो प्राइस में चलाये जाते हैं बहुत न्यूंतंट सुलक लेकर, और साथि-साथ द्यानिक जार्ण रूपानलेशिस का की-पॉइंड जो बंता है उसको भी आप एप पर भी फ्राब्त कर सकते हैं उसका link आप लोगकों description box और comment box में दिया रहता है तो आप वहां से diet join कर सकते हैं साथ ही साथ telegram channel पर भी आप लोग जोईन कर सकते हैं telegram channel पर आपको डानिक द्यारा helaour इनलेसिस का एक टेलिग्राम चैनल जो ध्यानिक द्यार रेलेटेड जो अभ्याटती है उसमें जुड़ते हैं और जो ऑपेन जो सभी लोगों के लिए है वो यूगती आईएस का आपको टेलिग्राम चैनल मिलेगा जहां पर रेगुलर अब टॉपिक वाइस टेस्ट उन्नत बना सके चली हमलों आगे बढ़ते हैं देखते हैं क्या महत्पूर्ण है देखिए सांस्कृतिक विरासत के संदर में वर्तमान सरकार बहुत बेहतर काम कर रही है उशी के करम एक कल और भी स्री महाकाल लोग के संदर में देखने को मिला है तो देखिए आपको चीजों को हाँ पर नोटिफाई करूँगा किन किन बातों पर आपको विशेश धियान देना है तो उस पेज पर जब हम लोग आएंगे तो इससे जो न्यूज है उसको हम कवर करेंगे देखिए एक न्यूज है सन्यूक्त राष्ट में भारत ने रूष के विरूद किया मददान लगतार दो तीन मददान ऐसे रहे हैं यूक्रेन और रूष के मामले में जो यूज चल रहा है उसमें भारत ने मददान रूष के खिलाब किया है तो यहां बहुत से बुद्धी जी वर्ग जो विदेशी कुटनिती के शंदर्म अपने विसे सग्यता रखते हैं उनके द्वारा बोला जा रहा है कि भारत का रूख शन्यूक्त राष्ट में या अंतराष्टी शमर्थन के रूप में रूष से विमूख होता दिख रहा है तो क्या यह सही है तो यह बहुत उपयोगी प्रस्ण आपके एक्जाम के दिश्टी से हो सकता है मिन्स और इंटिव्यू ओरियंट आपसे जहां प्रस्ण क्रिट किया जा सकता है साथ ही साथ देखी यह टॉपिक यह पेसी के GS पेपर 2 में अंतराष्टी संस्थाओं से संद कर रहा उस टैलिक जिस पेपर में करेगा तो उससे कनेक्ट करके इस न्यूज को देखीएगा तो देखी क्या हुआ है पहले मामले को देख ले तो उसके बाद हमनों चर्चा करेंगे भारत अपने पुराने मित्र रूश को संकेत दिया कि यूकरेन के मुद्दम उनके समर् जे की निंदा करने के लिए एक मशोधा प्रस्ताव लाया गया था रूश ने इस प्रस्ताप गुप्त मद्दान की मांग की थी लेकिन अल्बिनिया या दखेगा इस देख का नाम अल्बिनिया ने सावजनिक मद्दान या रिकॉर्डेड बोट की मांग करते वे प्रस्ता था तो इसके संदर में मसोधा प्रस्ताव आता है जहां गुपत मादान के रूप में जो मांग की गई थी रूस की उसे भारा समेत 107 देसों ने खारिज कर दिया और शिर्ट 13 देसों ने रूस के मांग को समर्थन किया कि जो प्रस्ताव आएगा उस पर गुपत मादान होना चाहिए नेश्ट 49 देसों ने मादान में हिस्सा ही नहीं लिया तो इससे अस्पस्ट होता है कि अंतराश्टी समुदाय में रूश यूक्रेन के जो मामले हैं मामला चल रहा है वो कहीं ने गहीं विश्व बहमत इसे सही नहीं मान रहा है तो कि इतना बड़ा समर्थन उसके प महासवा के अध्यक्ष की विरूद अपिल की थी कि वर्तवान में जो महासवा के अध्यक्ष है जो प्रस्ताव के दिन जो अध्यक्षता करेंगे उसके संदर में कुछ प्रस्ताव लाया था तो साजनिक मतदान कराया गया अपिल की गई और उसके बाद साजनिक मतदान किय यहाँ नहीं तो देघिए एक दिन में दो विरोद में जाके ममद्दान किया जाता है निए अंतराष्टिय समधाय में जो जो मामलों के विश revealing अपने सकता रखते हैं और लगतार जारी जा रहे हुआ है लगतार सिप्ठ हो रहा है रूस और भारत के संदर में वैस्विक मत है वो लगतार सिफ्ट हो रहा है वो परधान मंतिर नरेन मोदी के द्वारा संगाई जो संगठन का बैठक हुआ तो उसमें रूस के जो राश्पती उनके सामने समक्ष यह बात बोलना है कि वरतमान यूग यूध का नहीं है तो इसके संदर में भी यह बाते कही जा रही है पर यहां आप लोग ध्यान रखिएगा ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि कुट नितिक में बड़े बदलाव के संकेत नहीं है जो हमारे विदेश मंतरी एस जा संकर उनके द्वारा कहा गया है और यह बाते अस्पष्ट की गई है जिसमें आपको देखिए इतिहासिक इस तो को गहरा करने के बाद कह चुके हैं ऐसे में यूएन में रूश के मांग के वरुद प्रक्यागत मदान भारत की कुट निति में किसी बड़े बलाव की संकेत नहीं है देखिए इस परकार के जब मामले आते हैं तो एक दो घटनाओं के बाद हम यह निश् समंद रहें और बेहतर समंद भी रहें भारत रुश के साथ तो एक दो घटनाओं को मानकर हम यह नहीं कह सकते कि भारत का सिप्ठ हो रहा है विदेश निति किसी और दिसा में देखिए वेट और वाज करने की स्तिती में है सभी देश और भारत बहुत सजग होकर अपने मतो को लेकर आगे बढ़ रहा है क्योंकि भारत एक लोगता अंत्रिक देख्ष है और किसी परकार के हिंसा को यह बढ़ावा नहीं दे सकता है तो यह इसलिए इस रूप ने इस मामले में रूस का विरोध इस वोटिंग प्रस्ताव में कर रहा है देखिए भारत की विदेश न रखी है जिसमें सभी की सहस्तित्यू की चर्चा की गई है। हम लोग आधर करेंगे सीमाओं का आधर करेंगे शांति पूर्ण बहुर्ण करेंगे हमारी जो विवाद होगे आपसी शहमती के अधार पर होंगे तो यह जो पंज सिल जो कॉंसेप्ट दिया गया है उसी विद पर चीजों को समझने की जुरत है कि इस परकार के मामुलों में अपनी भारत की पौरानिक जो विदेश निती उसी के इर्दगिद रहके कारी करेगा तो एक दो परस्ताओं के समर्थन या नसमर्थन करने के एवज में हमारे 20-35 वर्सों की जो गहरा रिस्ता है उसे हम समाप नहीं कर सकते हैं या 1947 के बाद जो USSR जो था हमारा रूष पहले USSR हुआ करता था 1991 तक USSR का सम्मन्द और विगटन जब रूष का हुआ था USSR का उसके बाद भारत के रिस्ते में परिवर्तन को हम एक दो मददान के अधार पर आंकलित नहीं कर सकते हैं केवल वेट वेट एन वाच करने की जोरत है तो इसके संदर में कुछ चीजें हैं जैसे जर्नल महासभा लगतार आप लोग को चर्चा मिलेगा और इससे BPC ने प्रस्ण भी किया है ध्यान रखिएगा 67 BPC हुआ था हाली में उसमें भी प्रस्ण किया था जबकि मैंने पहले भी जब शन्यूक तराष्ट के संबंदिर यूक्रेन का मामला आया था तो उसमें भी मैंने शन्यूक तराष्ट महासभा सुरच्छा परिसास सभी पर चर्चा किया था तो आप लोग को याद रखना चाहिए प्रस्ण कहां से क्रिएट किया जाता है तो हम लोग चर्चा कर लेंगे शन्यूक तराष्ट महासभा के संदर में क्योंकि यहां पर चर्चा उसी का किया हुआ है और भी जब चर्चा आती पार्ट बाई पार्ट हम लोग उसे कवर करते हैं हलाकि इससे पहले मैंने नियूज इस पर कवर किया है तो आप लोग उसे देख सकते हैं अगर उनको जिन जनल असेंबली में ही क्रिया कलाब किया जाता उससे संबंदित कार किये जितने भी निधी निधारं के संबंदित कार होंगे संयूक राष्ट के वो भी इसी असेंबली में किये जाते हैं आपको फिर नेक्ट याद रखना है महासभा संयूक राष्ट के सभी 193 देशों के प्रतिनिजित है वन राष्ट वन भोट यहां पर अनुसरन किया जाता एक राष्ट का एक वोट जिसे सौर्भवमिक प्रतिनिजित वाला एक मात संयुक्त राष्ट निकाय माना जाता या बनाता है यह एक मात रहसा निकाय है संयुक्त राष्ट में जिसमें एक राष्ट एक value के संदर में देखा जाता एक boat के संदर में या एक सदस्ता के रूप में देखा जाता सभी यहां राष्ट समान है वो अमरिका हो अमरिका या पांचे जो सदस्त है वो हो या कोई नया सदस्त जो अभी हाली में बना है वो भी सभी का समान अधिकार श्रमान बेंच पर श्रमान अधिकार प्राप्थ सभी एक समान रूप से यहाँ पर गिने जाते हैं और समझे जाते हैं ऐसा नहीं है कि चीजे आपको जैसे स्व्युक्त राश्ट शुरच्छा परिशब्न है, किसी को अत्रिक्त सकती दी गई है उसके संदर्मिहा चीजे नहीं है नेक्ष्ट याद रखिएगा कि परती वर्ष सितंबर में स्वयूत राष्ट के सदस्यों की वार्षिक महासभा का आयोजन नियुवार्क के जर्नल एसेंबली में किया जाता तो इसका जर्नल एसेंबली नियुवार्क में यह प्रस्ण आपको PCS अस्तर पर पूछा जाता है तो आप लोग ध्यान अखिएगा और श्रमान बहस होती है जहां कई राष्ट परमुक्था से भाग लेते हैं लगबग सभी राष्ट इसमें भाग लेते हैं श्रमी किसी मुद्दे पर जो भी मुद्दा डिसाइड होता उस मुद्दे पर अपना राय देते हैं उसके समद में प्रगती रिपोर्ट देते हैं और उसके बाद जो भी नीडने सर्व सम्मती से लिया जाता है या प्रस्ताव पारित किया जाता है तो यह बहुत ही महत्पूर्ण बैठक होती है वार्षिक वर्षिक कब होती है सितंबर में और मैं आप लोगो सितंबर के माह में आपको 12 सितंबर का जाके न्यूज देखिएगा वहाँ पर मैंने इसकी चर्चा भी किया था जब सत्रों का जो 76 से 17 शिप्ट हो रहा था और नए 17 अध्यक्ष की निउक्ती हो रहती है उसमें तर्चा भी मैंने किया था तो आप लोग इसे जरूर देखिएगा और आप लोग इसलिए कन्फ्यूज रहते हैं कि न्यूज लगतार आप लोग नहीं देखते हैं और बहुत से अभियर्थियों को मैं अभी वाच कर रहा हूँ कि जब से की नोट्स आप लोग को दिया जा रहा है तो वीडियो वाच नहीं करें देखिए इसमें आपका बहुत बड़ा नुकसान होगा आप प्रिंटेड पीडियाप को अगर लेके पढ़ रहे हैं जब तक आप उन चीजों को नहीं समझेगा कि किस संदर में ये बाते हुई है किस संदर में इसकी चर्चा हो रही और क्या संदर आने वाले समय में बना रहेगा जब तक ये नहीं समझेगा तो टॉपी को कोडिनेट नहीं कर पाईएगा और लगतार में देख रहा हूँ जब से की नोट्स आ रहा है जैसा नहीं कि मैं भीव के संदर में मुझे परसानिया है भीव के संदर में परसानिया नहीं हो रही मुझे परसानिया आपके एडिट्यूट में हो रही है कि जब से की नोट्स दिया जा रहा है आप मैंने लाइतार वाच कर रहा है लोग की जो वाच समख्या वो घट रहा है इसके लिए आपको बहुत नुकसान होगा आने वाले समय में अगर प्रिंट नोट की बात कही आए तो मैं आज ही आपको सारे प्रिंट एक साल का दे सकता हूं पर वो परिच्छाव प्योगी आ सिसी खेँ और ऑच सनुद्ट हाई अगर पूरा इंडिया में पृट का बोल वाला है प्रिंट नोट लट रेए ढिएर बीजा आर आता है इसके संदर में चीजे प्रेंट की क्या खामिया आती है वो मैं बहुता जानता हूँ स्टुडेंट किस कोई प्रस्ण आपको पुछता है लो उसका सॉल्यूशन भी आपनो नहीं दे पाते एक्जाम में इसका रिजन पीछे यही है कि प्रिंटेड नोट के लिए प्रसान आपनो रहते हैं समय लगेगा किसी चीज को प्राप्त करने में पर निरंतर अब प्रयास करते हैं तो आपसे बहतर कोई नहीं होगा ध्यान रखेगा आपसे बहतर कोई नहीं होगा तो इस चीज को समझेगा चलिए तो सितंबर माह में मैंने इस नियूज को आपको कभर किया था वहाँ पर आप लोग इससे का वीडियो देख सकते हैं समझ सकते हैं और महा सवा के महत्पुर्ण परशनों का निर्ने लेने जैसे सांती सुरक्षा सांती सुरक्षा नए सदस्यों के परवेश बजटिये मामलों के लिए दो तिहाई बहमत की आप सकता होती है तो जैसे महत्पुर्ण निर्ने लिए जाएंगे तो उसके लिए क्या हता दो तिहाई बहमत आपको 193 सदस्य है तो उसका 2 बटे 3 आपको बहमत चाहिए तो आपको इस प्रकार के जो भी बहुमत प्रस्ताव लाना है तो आपको यहां पर बहुमत सम जुरूरी हो जाएगा तो जैसे 37 सुरक्षा नए सदस्व परवेस या बजटिये मामलों के लिए क्या करना है दो तिहाई बहुमत और यह प्रस्त आपको UPSC के कोटे से आपको option में पुछा गया है ध्यां रखिएगा and option में भी पुछा गया है तो महत्पून जो निर्णा है जैसे 37 सुरक्षा से सम्मंदित अगर प्रस्ताव कोई आएगा तो उसके लिए दो तिहाई बहुमत चाहिए नए सदस्यों को जोड़ना आया है तो उसके लिए दो तिहाई बहुमत चाहिए और बजटिये मामलों कुछ समसोधन करना है सनुत र करकार के बजटिये सवरूप में तो आपको दो तिहाई बहुमत की आवस्ता होगी शनुत रात महासभा में किसी प्रस्ताव के संदर में अब महासभा के अधेश को परतेक वर्ष द्वारा एक वर्ष के कारकार के लिए चुना जाता है तो नोट याद रखिएगा करवे सत्र के अध्यक्ष थे तो यह लगता आप दोजार बीस इकीस बाइस सिते बारा सितंबर तक रहे थे और यूकरेन में जो प्रस्ताव आया था प्रथम प्रस्ताव आपको जब आया थे इनके ही कालकाल में आया था तो प्रस्ण ऐसे ही बनाये जाते हैं डारेक्ट आ हैं होंगे तो आपको वहाँ पर डारेक्ट प्रस्ण एंसर क्लिक कर जो मेरे 13 सितंबर का न्यूज देखा होगा उन्होंने सही किया होगा तो ध्यान रखिएगा यह सब प्रस्ण ऐसे ही पूछे जाते इसलिए कोई स्टूडेंट पहले संतावन नंबर लाता है और मेरे ए ला होता है मैं एक्टिम मोड में रहने की बात करता हूं और प्रस्णों को क्रियेट जो प्रस्ण किये जाते उसको एज़ॉर्ब करने की बात करता हूं लगतार और यह देखिए उसके बाद सतरवे सतर बाइस तैस के लिए सतरवे सतर अध्यस कबास कौराशी जो हंगरी के हैं को चुना गया जो 12 सितमबर 22 के इंका चैन हुआ है तो आप समझेगा यह हंगरी के कबास कौरेशी हैं जो सतरवे सतर अब इसके बीच जितने भी प्रस्ताव आएंगे इनहीं के अध्यक्सता में रहेगा तो आपसे में MP में जारखंड में या तो उत्राखंड में या किसी भी स्टेट PCS में बिहार में फिर 68 होने वाला है उसमें अगर पूछता है तो आप गलत नहीं किजेगा सत्र के भी जितने भी प्रस्ता हो आंके उसके अध्यक्ष्टा जो जर्नल असेंबली में होगा वो अध्यक्ष ही करेगा जो अभी कवास कौरेशी है याद रखिये जो हंगरी के है नेश्ट है और हंगरी के ये राजदूत है याद रखियेगा राजदूत है राजदूत है अब्रेस्डर है ऐसा नहीं और यह विदेश मंत्री थे अब्दुल्ला साहिद इस प्रकाय के भी प्रस्ण आपको पूछे जाते हैं तो आप लोग कंफ्यूज मत होईएगा यू अनजी ए एंटी नियो गुटेशी जो है वरतमान में जो महासचिव है सन्यूकतराष्ट महासवा के जो सन्यूकतराष्ट के महासचिव है वो गुटेशी एक जन्यूरी दो होजाय बाइस को इनका कारेकाल सुरू होने वाला और 31 दिसम्बर 2026 को समाफ होने वाले गे नौवे सन्यूकतराष्ट महासचिव के रूप में नूप किया इनका कारेकाल एक जन्यूरी 2022 से प्रारम्भ होता है दुतिय कारेकाल के लिए और 31 दिसम्बर 2026 को समाफ्थ होगा और यह नौवे सन्यूकतराष्ट महासचिव है तो ध्यान रखिएगा यह कौन से करते चलना है और जो मेंस अब्जेक्टिव क्रस्ट ने है उसे भी हलाकि संयूकतराष्ट के संदर्व मैंने पहले भी चर्चा वीडियो में किया हूं उसके मेंस पार्ट को तो आप लोग उसे जाके देख लिजेगा प्रस निहां से हार में पूछा था इसलिए मैंने इस पर विश्तित चर्चा कर दिया पीटी और पॉइंट और भी हो से किसी भी एक्जाम में आप लोग लिए उप्योगी हो जाएगा देखिए कल ही मैंने चर्चा किया था कॉलिजियम विवस्था के लिए तो उसमें आप लोग न्यूज को कभर कर लिजेगा देख लिजे सार इंडिया के रूप में न्यूक्त होंगे और यह न्यूकती आठ नॉमबर को स्रिवान्यूवित हो रहे हैं जैस्टिस ललिट यू ललिट जो है वर्तमान में जो 49 सवे आपको चिप जैस्टिस अफ इंडिया उनकी न्यूज जब शिवान्यूवित्ती होगी उनके बाद हो साथ इन से रिलेटेट पीटी फेक्ट और भी याद रखी का जैस्टिस डी वाई चंद्रचूड सबसे लंबे समय तक सी जी रहे वाई वी चंद्रचूड के बेटे हैं तो देखिए भारत में सबसे लंबे कारकार तक रहने वाले चिप जैस्टिस तो इंडिया कोन है डी जो पचासवे चिफ जस्टिस पी इंडिया बने उनके पिता जो जस्टिस वाई चंद्रचूड थे वाई वी चंद्रचूड जो 22 फरवरी 1908 से लिएका 11 जुलाई 1935 सब्से जस्टिस अब इंडिया रहे हैं भारत के और उनके संदर में बहुत से विश्थित जानकारिया आप लोग को आने वाले समय में मिलेगा आप लोग वेट और वाच कीजेगा ताकि चीजे आपको सीकन साथ कवर अप हो चलिए नेश्ट हम लोग बात करते हैं देखिए यहाँ पर लोग सेवकोप और मुकदमे की अनुमती देने के लिए समय सीमा अनिवार परोधान शुप म अप्रोच के साथ कारियर गतिविधी को करते हैं नियाय बहस्ताप उनका भरोसा नहीं रहता अर्थात यहाँ यह मानते हैं जो भी भरस्त अधिकारी है कि सिस्टम मेरा कुछ नहीं कर पाएगा इसलिए इस भावनाओं को समाप्त करने के लिए इस पर मारक छमता रखने के आपको यह अव्योजन के संदर में बात की गई है और देखिए भस्ताचार के संदर में आपको 2 सितंबर 2022 को न्यूज कभर किया गया है भस्ताचार भारत में किस परकार से हावी है उसके क्योंकों से परकार है भस्ताचार निरोद के क्योंकों से कानून है और वर्तमान सरक भारत के संदर्डर भस्टाचार में किस प्रकार से काम कर रही है और यहари प्रस्टी और इसके सिरेंई में आने वाल एक्जाम होगा व्हakukan ru से विकल्प है मुझसे यह प्रस ने पूछा भी गया था तो आपको मेरा वीडियो आपको प्लेलिस्ट पे बढ़ा होगा आप लोग जाकर देख सकते हैं कि मैंने वहाँ पर किस की चर्चा की थी किस संदर में बात की थी यह टॉपिक देखिए आपको आठी आई कानून और भस्टा चार दोनों UPSC के GS पेपर दो एंड चार में कभर करेगा पारदासिता जवाब दहिता और सरकारी नितियों के संदर में आप लोग GS के पारट में इसे UPSC जो भी स्टेट PCS वाले स्टुडेंट है अपने GS के पारट में देखिएगा यह टॉप दो सितंबर का न्यूज देखिएगा और आज हम लोग आटी आई को विस्तित रूप से देखेंगे क्योंकि अभी तक मैंने आटी आई को आप लोग को विस्तित रूप से नहीं बताया है और यह बहुत ही भरस्ट चार को रोकने का एक महत्पुन साधन माना जाता है और य जो सुचना आयुक्त हैं उदे महुरकर उनके द्वारा बोला गया है कि दिल्ली सरकार सुचना का अधिकार कानून लागू करने में भल सावित हो रही है दिल्ली सरकार ने आटी आई एक्ट दोजाब पांच की अंदेखी की है तो यह मामला आप के स्टडी की तोर पर यू टी टी मेंस इंट्वी औरेंट की नोट्स को अबलेबल नहीं कराया तो मैं समझता हूं कि आने वाले एक्जाम में अगर इससे प्रस्वें पूछे तो आप लो कही विशम परिस्तिती मना फ़स्दा है और मुझे याद मा करने लगी सर ने कराया ही ने इसलिए चलिए देख लेते हैं सबसे पहले किसी भी कानून के आने मान लेजे आटी आई कानून 2005 आता है या लोग सेवा अधिकार बिहार सरकार दवा लाया जा रहा तो उससे पहले या किसी भी परकार के कानून आ रहे मान लेजे भी किसी कानून आने वाला है आएगा तो उससे पहले कु एक कानों बनाना है ऐसा नहीं होता है उसके पीछे एक अतिहासिक प्रिष्ट भूमी हुआ करती है और वो दबाव में आकर सरकार उसके संदर में कारे करने के लिए अग्रसर होती है क्योंकि वो एक दबाव प्रेसर ग्रूप के रूप में काम करता है कि क्या उसके में राज नरायन बनाम उत्तर परदेश राज मामले में मानिय सुप्रिंग कोट ने फैसला दिया था कि सुचना के अधिकार को अनुछेद 19 के तहट मौलिक अधिकार के रूप में माना जाएगा या वर्स 1976 की ही चर्चा होगे 1976 में ही बात या राज नरायन बनाम उत्तर परदेश राजी के मामले में सुप्रिंग कोट ने निदेशित कर दिया था पर अधिनियम कब आया 2005 में तो कितना लंबा कारेकार रहा होगा सोच लेजे इसके संदर में समझ सकते सरकार की प्रगतिसील विचारधारा कितनी रही होगी ति जब सुप्रिंग कोट ने 1976 में ही मामले के संदर में कुछ असपस्टी करन दे दिया था तो सरकार इस संदर मे किसी परकार से स्वामी है तो लोग स्वामी है और हमारा सविधान लोग को ही संप्रभू बनाता है सभी लोग जानते हैं प्रस्तावना के संदर में हम भारत के लोग भारत को एक इस परकार जो कौंसेप्ट है तो भारत के लोग को स्वामी बनाता है तो उसके पास यह अध पर सुचना का अधिकार हमारे परनाली सासन परनाली हमारे लोक्तांत्रिक परनाली में जुड़ा और आया है जो एक महत्पूर्ण साधन बन रहा है भश्टा चार रोकने या भश्टा चार के मामलों को उजागर करने में चले नेश्ट हम लोग देखते हैं इसी के संदर में सरकार ने 2005 में सुचना के अधिकार अधिनियम बनाया जो मौलिक अधिकार के परियोग करने की मसनरी परदान करता है इस परकार के उसे विकल्प देता है कि आप किसी भी प्रसासनिक एकाईयों से जो उसके छेत्र शीमा में है सुचना अधिकार के छेत्र शी में आप प्राप्त कर सकता है और यूपेसी ने यहां से प्रस लगतार किया है यूपेसी के पीटी प्रारंबिक परिच्छा में तो आप लोग इसे जरूर देखिएगा ध्यान से समझिएगा अब सुचना का दिकार दोजर पांच किया है तो भस्ता चार शरकार कारियों की मे एजन्सियों स्वामित्व और नियंत्रन वे संगठन जिने सरकार दोजर प्राप्त प्रयाप्त रुप से वित्पोशन किया जाता है तो ध्यान रखिएगा यहां जो भी संस्थाएं हैं भारत में जो राज दोजर वित्पोशित हैं उनसे आपको सुचना का दिकार स्वामित या नियंत्रन के संदर में हो तो वह सभी से सुचना आप प्राप्त कर सकते हैं यह आधिनियम चिन्दर और राज सरकारों के साज्निक प्राधिकरणों को्य सुचना के लिए नागरिकों के अनुरोत समय परतिकरिया परदान करने के लिए और पंदर सीमा ओधार 15 तो यहां पर नियूंतम 15 दिनों तक अनरोद में आपको सुचनाय प्रणान कर देना है जीवन ब्यक्ति के जीवन मरन से संबंदित होगा तो आपको 24 आवर के अंदर वो शुचनाय उपलब कराना होगा तो यह सब मामले हैं आगे मैं चर्चा करूंगा उसके संदर में यह तो आपजे के तौरप उसकी जो व्यतन है उससे काटी जाती है तो ध्यान रखिएगा यह सब चीज़े इसके टर्मडोजी में आता है तो प्रस्त यहां से पूछा भी जाता है अब किस परकार के जनकारी अनोत कर सकता है कोई ब्यक्ति आटी आई के द्वारा तो यह जानना है तो नागरिक सरकारी अधिकारियों से को भी जनकारी मांग सकते हैं जिससे सरकार संसद में परकट कर सकती है जो संसद में परकट की जा सकती है जो परक्रिया है जो विधी विधान उससे रिलेटेट कितनी जनकारी हो वो नागरिक मांग सकता है स्वाजनिक व्यवस्थाओं के संदर में कुछ सुचनाय जो भारत की संदर में अगर मांगेगा तो वो नहीं सरकार देगी उसमें सरकार के ब्यक्तिकत राय पर ही डिपेंड करें किन सुचनाओं को देना है अब संप्रुवता के संदर में आप इसके बाद अखंटा के संदर में समझें माले किसी परकार के मामले ऐसे हैं जो भारत के विवता अखंटा से संबंदित है या जैसे सेना सुरक्षा से संबंदित मामले हैं वहां भी या नहीं दिया जाता है आंतरिक सुरक्षा विदेशों के साथ सम्मन बौधिक संपता अधिकार केबिनेट चर्चा से सम्मने जनकारे आई टी आई में छूट दी गई है धियान रखिएगा बौधिक संपता जो अधिकार है जो आई पी आर इंटरफक्ट्वल जो राइट सोते हैं बौधिक संपता उसकी घचिना था किस विकति ने किस विशे में प्राप्ट किया आप ऐक्सहित है किसी टॉफिक पर अपना प्राप्ट करता है बौधिक संपता अधिकार प्राप्ट करता है तो किसी थर्ड पार्टि द्वारा उसे पैटेंट को समंधने जनकारी उसे नहीं दी जाएगी यह इसकी आटी दारे से बाहर रखे भारत का विद्यूसरों की स्थिति में है किस अस्तर पर उसके साथ क्या संबन्ध हुए वह भी आटी आई के दारे से बाहर किया गया और आंतिक सुर सवजनिक मामले ऐसे होंगे मान लीजे धारह एक सोचवालिस लगाया गया है तो उसके संदर में सरकार की आंतरिक इजन्सिया कारे कर रही है अब कुछ ऐसे मामले होंगे जो सावजनिक रूप से लोग उससे आटिया इमांग सकते हैं जैसे स्वास्य समंदिक क्या कारे किया इसमें जो धारा 144 के सिच्छेत मिलागा तो उब्द्रव हुए थे उसके बाद सरकार की प्रगति किनकी नियोजनाओं को लाउ किया गया यह सब मांग सकता है पर धारा 44 के संदर में कौन सी नितिगत निरने लिए गया यह कभी भी सुरच्छा एजन्चियों के द्वारा नही का चर्चा रहे या किंद्र के अस्तर पर किसी प्रकार केबिनेट की चर्चा जो मंत्री मंडल में जो सरकार पर चलित सरकार करती है किसी फैसरे को उससे समंदित मामलेक जो होंगे उसे आटी आई में छूट दी गए दिया नहीं जा सकता है याद रखेगा यूपेसी ने य अगबस समान पेरला रूप से दिखता है दोनों की सकती सीमा और जो जो अनुसरन करने के प्रकृत्य यह कहीं ने कहीं दोनों के समान एक ही प्रविरती में देखने को मिलता है पर दोनों अधिकार सूचना का अधिकार किसी विव्यक्ति को सरकारे निकायों के पास मौजूदा जनकार तक पहुँचने की मौलिक अधिकार प्रदान करता है जबकि निश्टा का अधिकार कानून ब्यक्तियों के को उसके बारे में ब्यक्तिगत जनकारी संगरा पहुच और उपयोग को नियंतरित करने का मौलिक अधिकार परदान करता है जो सरकार और निजी निकाओं के पास होता है ध्यान रखिएगा यहाँ पर सरकार के बिभीन एजेंसियों तक हम अपनी सुचनाओं के माधन से प्राप्त कर सकते हैं उसमें सुचनाओं जो महजुदा जनकारी होते सरकारी निकाओं में वहाँ तक पहुच अस्थापित करती है पर इस मामले में निश्टा के कानून के माम प्रस्ण ऐसे ही पूछे जाते हैं और आप लोग पढ़ेंगे लच्मी कांद को पुरी विस्तित रूप से पूरे उस पेज को लच्मी कांद को परिच्छा उपयोगी कहां से प्रस्ण उठेगा दैने जारन यूज अनलाइसिस के जो टमलोजी जो यूज किया गया उसके संदर में अब देखिए यहां से प्रस्ण क्रियेट किया जाएगा और आप लोग पूरा आर्टी आया पढ़े रहिएगा ऐसा इसे प्रस्ण जो क्रियेट किया जाएगा उसके तीनों टर्मलोजी को यूज करके तो वह टर्मलोजी कैसे कौन बताएगा आपको दैनिक जारन न्यूज अनलेसिस याद रखिएगा दैनिक जारन न्यूज अनलेसिस ही आपको बताएगा कि कीस परकार के मॉलिक विलो बिं मैं समझने के कॉंसेट को बढ़ा देता हूं एक बार समझ गये तो इससे रिलेटेट कभी प्रसन आएगा आप लोग कभी गलती नहीं करिएगा तो मैं इस पैटन पर काम करना चाहता हूं तो आप लोग वीडियो को जरूर देखिएगा तब जाके की नोट्स को समझ अब मालेजिए यह टॉपिक जो आटिया यह किसी ने किसी जीएस पेपर का ही टॉपिक है ना आपका यह टॉपिक पुन्तक कभर हो जा रहा है तो आप धियान रखिएगा विश्वास कीजिए इस पैटन पर चल कर आपका सफलता आपके कदम में होगा धियान रखिएगा है इसलिए सवाल बहुत जरूरी होता है इसी के लिए मुझे मेरे यूटन आपको देखते हूंगे ट्यूटर हैंडल पर या तो मैं किसी फेस्बूक पेज से या फेस्बूक ग्रूप से सरकार से डायेट मैं प्रसन करता कल मैं सीजिस जशिस आफ इंडिया से सवाल किया आप लोग को मैं स्कीन सोट सेर कर दूँगा जहां पर कल ये बात उनके द्वारा बोली गई है कि भारती अर्थात बहुत संक्यक भोट प्राप्त करने के लिए अलफसंक्यक को सताया जा रहा है देखी अलफसंक्यक को सताया जा रहा है सताया जाने के प्रविर्टी एक मात पक्षिये दिश्टी है तो मैंने उनसे स्वेधानिक अधिकार दिये हैं जो एक तरफा निर्ने को या एक तरफा विचार को प्रस्तुत करने के लिए अल्फ संख्य का मतलब भारत में 14.2% जनसंख्या नहीं हो सकता है इसका मैंने पहले भी बात बोला था कि पहले भी वीडियो में मैंने बोला था इनके मानकी करन की आवसकता बहुत जरूरी है क्योंकि यह हमेशा एक सेफ कार्ड हमेशा खेलते हैं ट्रेपो कार्ड खेलते हैं कि 14.5 जनसंख्या जो भारत में अल्फ संख्या उसे कहा जागा जो न्यून संख्या में जैसे सीख लोग है इसाई है बौध है जैन है इस परकार के जो जन संख्या जो 1.2 से लेकर भारत के कुल जन संख्या का 0.4 परतिसत तक रहते उन्हें अल्फ संख्या कहा जाएगा और केवल अल्फ संख्या का अर्थ म का विचार नहीं बदलेंगे हमारे मानसिक कुंष्ठा जो है मानसिक विचारिक कुंठा है वो शमाप नहीं गार इनके संदर में मैं मुश्लिम वरका विरोध नहीं करता हूं पर मुश्लिमों में भी जो जो समर्थन के और उनको एक आइडिलोजी दे दिया गया उनको एक जैसे हम लोग अल्षंख्या समिजतें तो हमारे जहन में हमारे बच्चो में हमारे बौदिक जीवे बौदिक लोगों में शिदे मुश्लिम लोग ही सब ernriters से पहले कियों आएगा मुश्लिम बैप मुश्ल् कोई भी व्यक्ति विशेष्त क्यों नहाँ dalी करुजी कानुन के आधिकार पर मुझे उनसे सवाल करने को अधिकार देता है और मुझे आपको मैं से करदोंगा मैं मेरी मन सा बस इतनी रहती है कि जो सही है न उसको सही तरीके से समर्थन करो अज जो गलत है तो उसका विरोध सभी लोग करो ऐसा नहीं कि आप उसका तुष्टी करन करना सुरू कर दो यह बहुत ही खरतनाक है उस वर के लिए भी राजी के लिए भी देश के अभी वी मुश्लिम समोधाय बहुत पिछड़ा है उसे आंत्रिक्ष शनसोधन की जुरत है उसमें आधुनकी करन के विचारों को डवलप करने के लिए ऐसे कारदिशा करने चाहिए पर सच्चर कमीटी की रिपोर्ट को भी सरकारों ने बेहतर तरीके से लागू नहीं किया सरकार के छोड़ी दीजे उन वर्ग में जो संस्थाएं है जो कारे करती है मुश्लिम वर्ग में उसमें भी इसे लागू नहीं किया इसके पीछे का कारण बस यही है कि हमने अल्व संक्यक या दवित लोगों के विचार जैसे ही मन में आता है उसे मुश्लिम संदर में अर्यान गरते है कि अंट फिल्कुल नहीं है जृतना भारत का मुश्लिम विक्सित है इसकцен बदे धर कंटीक आप उठा लेजे जैसे को भारत के मुश्लिमों को जितना अधिकार दिया गया जितना अपने आचरण भयबार करने का अधिकार दिया गया वो किसी भी अन राष तो देखिए मैंने सवाल आई इसी संदर में पूछा तो आप लोग को चीजों समझने की जुरत है इसका बहवारिक पक्ष क्या है अब बहवारिक कितावी पक्ष तो आप लेते ग्यान आप प्राफ या अधिकार देता तो अधिकार इसका यूज कैसे करते कितने बैक्ति इस अधिकार के तAct उनसे सवाल पुना कर सकता हो सवत्र संग्यान आप या तो आमाना की स़धार पर कर रहे हैं तो मुझे यह अधिकार दिया गया है नागरिक को सरकार से सवाल पूछने का और सरकार की एजनसी के रूप में आप काम करते हैं न कि आप स्वावलिंट संस्था ह आप सरकार की एजिंसियां हैं और आपसे प्रस्ण राजमी बनता है तो ध्यान रखिएगा ग्यान से ज़्यादा बहवारिक ग्यान आपको ससक्त बनाती है सबल बनाती है ध्यान रखिएगा इस चीज़ को चलिए नेश्ट हम लोग बात करते हैं यह अधिकार सरकार के सचार रोकने के लिए और लोग को बहतर कर तरीके से काम करने का अधिकार यह मदद देता भी यह सुचना का अधिकार केवल बहतर जनकारी वारे नागी को निर्मान के परिकल्पना की गई है जो सरकारी के कामकाज के बारे में आवश्यक निग्राने रखेंगे यह वीशर आप लोर के रूप में भी काम करते हैं अधा एक वास्ट डॉक के रूप में काम करते हैं अब देखिए हालिया कुछ प्राधिकरन इसको याद रखेगा यूपेसी से लगदार प्रसन पुछता है इतकुछ महत्पून प्राधिकरन है जो आप से प्रसन क्रियेट किया शुचना के अधिकार कोका और वा कासर्कार Cabinet करता है में थैं सभी प्राधिकरन और invites यहां लोक प्राधिकरन मानता है यहां सुचना को आदिकार, सावाजनिक, निधी क Such प्रयाप्त रूप्से वित पोश्रित नागरिक सेमाझ कर एकरा भी सनस्थाय होगा है आपको एजन्सी बना है और राज सरकार करें आप कुछ कि दॉनेट करती है तो भी आपकी विलनेट करती है तो हम रखिएगा यहां पर जितने भी विट पोशन राज्य कि सरकार को कहने का अर्थ होता है दोनों या रखेगा सरकार करती है तो इसका संदर में समझेगा धारा वन भी याद रखेगा धारा चार का वन और भी याद रखेगा सुचना, सरकारों को सुचनाओं को बनाए रखना और सक्रीर उसे प्रकट करना एक सीमा, सही सीमा दी गई है जिसमें सरकारों को सभी सुचनाओं को संगरीद करके रखना है ऐसा नहीं कि उसे जैसे आप बीपेसी में जाते हैं या या यू पेसी तो आपको आठी आ के मादन सुचनाओं नहीं देता है वो डायट लेप्टेट दे देता है यह जो की बहुत बड़ा ड्रो बैक है कि नाओं को संगरिद करके रखता है और इसके बाद अगर मांगते तो भी कुछ समस्यां हाती है पर तीन साल के अंदर जो भी सुचनाय आपकी होंगी वो भी पेसी आपको अप्लब्द कराती है तो समय सीमा याद रखिएगा धारा च्षॉ सुचना हासिल करने के सरल पर क्रिया निधारित करता है केवल एक पर्फोर्मा देना है कुछ सुल्क देना और आपको वो सुचना प्राप्त हो जाएगा दस रुपे का सुल्क होगा और जो गरीब बीपील परिवार के लोग होते हैं उसे मुःत सुचनाय दी ध्यान रखेगा और जो अनुसुचित जाती जन जाती लोग वर्के लोग आते हो उन्हें ही मुर्थ सुचना ये दी जा रही है धारा साथ याद रखेगा पी आई ओ जो सुचना मुख अधिकारी होता है द्याद सुचना परदान करने के लिए समय सीमा निधारित किया गया संदर में कुछ पॉइंट सेयंसे पूँछा Scientists सरकारी अधिकारी केता याद जरू धैजनकारी नियुनतम जनकारी फ्रकाटे ही धनीद में शूओंit नियुनतम जनकारी कर देघा सकती है और अँलिग सकती है उनके संदर में Será से सारी अधिकारी के कारे सेली कैसे है अथात कारे की आउधिक क्या है कारे की तुरूप से करते हैं जैसे छोटे-छोटे संग्रा में आप पूछ सकते हैं ऐसा नहीं कि पूरी अब मान लेजे परधान मंते PMO Office का पूरा डाटा बेस आपको दे दिया जाएगा ऐसा कभी नहीं हो सकता है सुचना अधिकार उसके पार्ट बाई पूछे जा सकते हैं यही बोलता है धारा वन आठ वन आपको आठ धारा आठ बोलता ही है कि न्यून्टम प्रगठी करंग की छूट देता है और धारा आठ वन याद रखिएगा सुचना के अधिकार अधिकार अधियों को अधिकारी fitness करने की छूट का उलेक भी है कुछ छूट दी जाती है धारा आठ को अधिकारी की गोपनियता अधिनियों मैं उसको भी लागो धारा आठ लिकारी प्रगठी करन के लिए के बद सस्त्र जो हमारे हथियार है उसके साक्ष अधिनियम है उसको भी या से जिकार में लेकर आथा या गोपनेता अधिनियम 1923 याद रखिएगा धारा उनीस याद रखिएगा इस सुचना का अधिकार के थार अपील के लिए दो अस्तर ये तंद्र है उसका निर्मान करता है अधारा 20 सरकार की जनकारी परदान करने के विफलता गलत या अधुरी जग्वरामक विक्रिती जनकारी मामने दंड का प्रवधान किसी प्रकार के ऐसा नुसरन सरकारी एजन्सिय को द्वारा किया जाता है तो उसे डंड का प्रवधान लगाया जाता है डंड लिया जात इसलिए एक्टिव मोड में सारे लोग काम करते हैं धारत 23 याद रखिएगा निचली अदालतों को वादों और आवेदनों पर विचार करने से रोक दिया है हलाकि सविधान का अनुच्छेद 32 और 226 के तर्थ भारत के सरोच नियाले और उच नियाले को रिट के अधिकार के अभिपारित रहता है ध्यान अखिएगा इन मामलों में निचली अदालत कभी भी फैसले नहीं लेंगे अगर सुचना का अधिकार के संदर में कुछ बाते होंगी वो रिट 32 और 226 जो रिट उनिच्छ निच्छ नियाले को अनुच्छेद 226 जो है वो उच नियाले को छेतर उसको निधारित करता है तो ध्यान अखिएगा 326 को 226 को भी अब सुचना का अधिकार के अधिनियम जो है हालिया कुछ संसोधन हुए उसे देख लिजेगा ताकि एक्जाम ओरिंट आपका अपडेट हो जाया जो हाल में कुछ संसोधन हुए अब सुचना का अधिका उनके बाहर रखा गया है कुछ राजनितिक दलो की जो प्राधिकरन होता है उनको नेश्ट है वर्स 2017 प्रारुप प्रस्ताव लाया गया था जिसमें उन मामलों को समाप्त करने का प्रधान करता है जो आवेदक की मिर्त्यू के कारण वीशल व्लोर के जीवन पर और हमले हो शकते हैं ये भी प्राधान थे जो उसे हटा दिया गया समाप्त कर दिया गया अब व्यूशल ब्लोर के संदर में यह बोला जाता है यह वाच डॉक के रुप में काम करता है सुचना का अधिकार किसी भी सरकारी तंदर से सुचना प्राप्त करता उसे व्यूशल ब्लोर कहत जो आठी आइधिनियम का वादानी क्रूप से संदरवित है और यह कहींने कहीं इस अधिनियम को कमजोर करता जिस darling को कमजोर करता जिस कि और जो न्यूकती की सीमा को घटाया गया थ przysz और उसके बेतन से सम्मंधित वर्स यह पांच वर्स के नियत कारकाल को अधार कारेकाल में पर तीचिया के साथ क्या होगा पर बरत्रमान में 7 पर टीची है सम्मंधित को भी प्रस्वड आता है तो आप वोसörung कवर कर लेजगा पी टी मेंस इंटिवू फैट के रूप में चलिए नेश्ट हमनों बात करते हैं अभी एक आउन मिनट हो गया पहले पेज में ही इसलिए मैं बोलता हूं कि थोड़ा वेट और वाच करके चीजों को देखिए सब्र रखिए आपका सेलेक्शन होने में बहुत ही मेहनत योगदान देगा य देखिए यूपेस्टी के जीएस पेपर आपको टू एन फोर में पादिस्ता जवाब देएता सरकारी नीतियों के संदर में भश्टा चार मोक्त भारत के हमला हमने बीड़ा उठाया वर्तमान मोधी सरकार के दुवारा बोली गई है और कुछ चीजे जो आपको यहां पकी की गई किस स्टेडी के तो आप उसे यूज कर सकते जैसे आपको एक सकंड थोड़ा सा जै परकास नरायन और समाजी कारकारता नाना जी देशमुक की जहनती थी कल उनी के संदर में बात है की गई थी और भश्टाचार के माम ने दो न्यूज आपको कभर किया मैंने आज अ इसका की नोट्स में आपको अबिलिबल करा दूँगा ताकि चीजे समझ में चली नेश्ट है कि इस रिपोर्ट को याद रखेगा पीटी फैट के रूप में पुछ सकता देश में कम हो रही अस्रमानता रैंकिंग में 6 अंकों का सुधार हुआ जिसमें अस्रमानता के कम कर करने की दसा में पर्तिबक्ता जो लेकर वैश्विक अस्तर पर जारी सी आर आर आई जो रैंकिंग है उसमें जारी कीगे भारत की सीजी सुधार भारत रैंकी 6 अस्तान सुधार के को 1,2,3 रैंक प्राप्त किया है और जो सी आर आर सी आर आई जो आई जो कॉंसेप्ट है उसमें आपको 2022 में करोना महरमारी के दो वर्षी जो समानता हुई थो उसमें 161 देशों का शरकारी नितियों के संदर में प्रयास विसलेशन किया गया ओक्स फेम जो इंटरनेशनल और डवलोप्मेंट फानेंस इंटरनेशनल द्वा रूप में पूछे जाते तो इसको न्यूस को कबर करने ना है आपको की नोट्स में प्राप्त हो जाएगा इसके में कुछ चर्चा करने की जरूत नहीं जो चीज लिखा हुआ है उसी को क्यों चर्चा करो देखें टी-20 के संदर में भी बीपेसी ने प्रस ने पूछा था कि जी-20 जो सम्मेलन होना है उसका भारत की से राज जी या के इंसासित प्रदेश में सम्मेलन होगा तो पहले जम्मु कश्मीर हुआ करता था उसका बदलाव करके नई दिल्ली किया गया पर उसके और भी पार्ट है जो अन राज्यों में किया जा रहा जैसे अमरिस सर चेन किया गया है तो आप लोग देखिए प्रस्न यहीं से पूछा गया 67 बीपेसी से भी आपको इस पर भी नियूज जिस दिन चेंज हुआ था बैठा का जो जगा चेंज हुआ था उस दिन भी चर्चा मैंने किया था तो आप लोग उसे देश सकते हैं भारत के फोकस किन-किन म मदत में सिक्षा की पहूच को बढ़ावा देना तीसरा भविस की जरुत कोशल विकास और चौथा सोध को बढ़ावा देना और सजदारी देना तो यह आपको मेंस के प्रश्न किरेट किये जा सकते हैं यहां से तो आप लोग इसे जरू कवर किजिएगा और भी जो विस्त के संदर में सी जी आई जो पर अपवाद भी है कुछ न्यूज इस पर कल भी मेंने किया था आप लोग आज देख लीजेगा उन्चासवे जो इंडिया है सेवाए देर है अब तक भारत में दे चुके हैं इनका कारेकाल जल्दी समाप्त होगा पचासवे चुन जो वाई ज चुछ तो आप लोग याद है कि उसके बीच के कुछ चीजे हैं जैसे सी जी आई का चैन के लिए जीन नीमो का पालन किया जाता है उन्हें मिर्वेंडम ऑफ पोसीजर या MOP भी कहा जाता है और इसको कहीं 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 कोलेजियम के संदर में देखने को मिलता है कें सरकार और न्याइक पर किया बीच एक समझोते के तहत नीम बने है और MOP जो है आपको बनने की कहाने एक रोचक है दरशत सुप्रिंग कोट और हाई कोट जजो को चुने के लिए समसे कम यह नियम लागू होने चाहिए जो कोलीजियम के संदिर्ग्देस कोलीजियम के रुप में असपस्ट होता है पहली बार MOP वर्स 1999 में बनाया गया और वर्स 2016 में पूनव विमर्स हुआ कि हुआ वजा थी जज चुनने में स्थापित पर क्योग चुनोती देने वाले नेशनल जुडिसियल अपॉइंट कमिशन जो राष्टी न्याइक नियुक्ति आयो का गठन जो किया गया था उसके संदर में चर्चा में आया था 2016 में था पंदर में इसकी आई थी यहां न्युक्ति लाया गया था संसत में और 16 में लगतार चर्चा में और उसे असवयधानी घुशित कर दिया गया था ध्यान रखिएगा यह सब लगतार विवाद आये हैं तो इस सब पर चर्चा मेंने भी पहले भी कर चुका दो बार टूटे यह वरिष्टा वाली परंपरा एक चिस जस्टिस अप इंडिया चैन में ओपी का उल्लेक सुप्रिम कोड के वरिष्ट जज इस पर पर न्यूत किया जाना चाहिए वरिष्ट जज तम जज हो सी जी आई चुनने की परंपरा निवहन भारत में किया जा रहा हालाकि इसके संदर में कुछ चीजे आप लोग को पढ़ लेनी चाहिए इंडरा गांदी के काल में कुछ चीजे हुई थी जैसे वर्स 1973 में इंडरा गांदी ने परधान मनते काल में जस्टिस ए एन रे को चिफ जस्टिस ऑप इंडिया और उस समय अधिक वरिष्टम उनसे पहले पर उनको नजर हंदाज करते हुई इंडरा गांदी सरकार के द्वारा इन्हें चीफ जस्टिस ऑप इंडिया बना दिया गया था वर्स 1973 में एक अपवाद आपको देखने को यहां मिलेगा तो इस सब चीजें आप लोगों को दूसरा केस हुआ था इंडरा गांदी के पी एम रहते ही हुआ था वर्स 1977 में ही हुआ यह मामला हुआ था तिहतर के बाद जब एम एच बेग को सिफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया गया था उससे में वरिष्टम जज एच आर खन्ना थे इस अपवाद को भी कानूनी मामले में जोड़कर देखा जाता था और जो एडी एम जवलपूर और सीवकान सुकला केस में पांच जजों के बेंच ने निगने स समेट पीठ के चार जस्टिस सरकार के इस तर्क से समत है कि राष्टिया पात में जीवन और स्रतंतरता के अधिकार सहित सभी मूल अधिकार रद हो जाते सिर्फ जस्टिस खन्ना इसके खिलाब थे तो यह मामला उसमें विवाद उत्पन हुआ था जिनको अबरश्टा के न से अध्यन सेमिंग की गई है स्वक्ष पैया खाल अगर हम वहीया कर आते तो कौन-कौन से चीजें सरकार प्राप्त कर सकती कौन-कौन से लक्ष को प्राप्त करा कराने किन सरकार की महत्यों कान्शी योजन जो है जल-जीवन-मिशन अंतराष्टे पहचाना सरहना मिए दोजाइनिस के जो अर्थ सास्त के विजयता है नोबल प्रोस्कार विजयता प्रोफेसर माइकल क्रेमर ने जल जीवन मिशन महत्तों को रिखानकीत करते हुए निस्कर्ष निकाला कि जरी इसके जरी बाल मिर्तियोदर को कमीलाई जा सकती है क्रेमर सोतपर्त में अनुसार जल में आप दो समझ सकते हैं और जल जीवन मिशन का लक्षे दोजाब चौबिस तक ग्रामिन इलाकों सभी घरों में प्रयाप्त सुरक्षित प्रेजल उपलप्त कराना और 2019 में इसकी शुरुवात की गई थी और देखिए इसमें रेंडम कंट्रोल ट्राइल्स अपनाया गया थ है तो स्वक्ष जल उपलप्त कराना और स्वक्ष जल प्राप्त करना हमारा मौलिक अधिकार है आटिकल 21 के तहर ध्यान रखिएगा यह आपको मौलिक अधिकार में भी दिया गया है तो जल जीवन मिशन के संदर में भी आपको प्रसन पीटी फैट के रूप में पूछ सकत चैनल को साथ ही सेर कीजिए और कोमेंट भी महत्मुनुप से कीजिए आपसे हमबर रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब जरूर चैनल को कीजिए ताकि जो संख्याम निधारित की दस अजार सब्सक्राइबर का वो जल से जल पूरा और स्मार्ट टीवी फॉर्मेट पर हम लोग उतना तो हमारे लिए कारे सकते हैं जितना मैं आप लोग के लिए कर रहे ह Europeans and we are ourselves इतनी चोटी से काम करे सकते है तो होगा, नहीं तो अगर जो हमें अंसरियस समझते हैं, अगर वो नहीं करते हैं, तो उनकी बात ही, कोई बात नहीं है, कि अगर उनके लगता है, कि नहीं चैनल बढ़ जागा, तो क्या होगा, बहुत कुछ चैनल बढ़ने के बाद आता है, कॉन्फिडेंस बढ़ता है, और बहुत से चीज़ें रिक्स लेना पसंद करते हैं तो इस सब चीज़ें आप लोग समझिए आप लोग जरूर शेयर कीज़ें देखिए इसी पहला पेज में जो था महा काल गाथा विदस्वंक पुरु निनमान तक का जो कॉंसेप्ट है सांस्केति विरासत को बढ़ावा दे क्या हुआ की फैट के रूप में उसे कवर कर लिजिएगा चले नेस्ट हम लोग बात करते हैं नीचे आ जाएंगे तब तक आप लोग चैनल को जरूर शेयर आप जरूर डाउनलोड कीजिए आप लोग डाउनलोड कीजिए आप लोग बहुत सा चीज वहां प्राप्त होग 499 में UPSC का टेस्ट दे सकते हैं और इसी तरह की नोट्स एक साल का प्राप्त करना तो 199 में अपको यह प्राप्त होगा और इसकी देखिए इसके रेट जो है जो है जल से बढ़ने वाला है तो आप लोग जो भी अभी तक इन्रॉल नहीं करा है तो इन्रॉल करा ले देखि जो मुद्दे है टॉपिक है उससे रेटेड या न्यूज कवर करता आठिकिल तो उर्जा संकट से हमें सबक लेना है तो देखिए यूक्रेयन रूस का यूद चल रहा है उसमें यूरोप में आपको उर्जा खपत वाले मामले देखने को मिले उर्जा समच्छा के संदर मे सबी मामले देखने को मिला है साथ ही उर्जा अगर कटोती होते है तो इस पास सीशा जस्ता अल्मूनियम कर खानों को भी यह समस्या उत्पन हो जाएगी और देखिए उर्जा संकट के दो पहलू है एक तो जो इरोपियन कंटी की बात हो रही है तब हम लोग भारत पर आएंगे इरोपियन कंटी में बात बोलेगी गैस भंडार पूरी तरफ भरे नहीं है क्योंकि उक्रेयन हमले के बाद रूश ने परियाब्द गैस आपूरती नहीं की है तो इसके बिवाद लगतार बाला जाना भी संकट का कारान है तो अब ये समस्तिया देखने को मिला इसके बीच के सारे नीज को आप लोग देख लिजेगा अब भारत के संदर में देखी कुछ बाते में बोलूंगा भारत का उर्जा संकट यूरोप जिसा नहीं घराया हुआ है पर भारत यूरोपियन को के पास चला जाता है याद रखेगा बहुत बड़ी पूंजी हमारी चली जाती है तेल के रूप में चली जाती है तो देखी आपा बात है कि पढ़ान मंत्री ने हाली में दोजा सकतर तक भारत को कार्बन न्यूटन बनाने का एलान किया है तो यह लक्ष क्योंकि प्रतिवर्टी उत्सरजन में हम यूरोप अमरिका की तुलाम बहुत कम है उसे जल्दी हाया हरित उर्जा अपनाने के लिए बात नहीं करता पर हमारे पास जो उर्जा संकट उसके संदर में हम बात कर रहे हैं कि 2070 तक अगरे कार्बन न्यूटन आते तो हम अन विकल्प बहता तरीके से काम करें जैसे पॉन उर्जा हुआ परमानु उर्जा हुआ है जैसे हरित उर्जा है उस पर हम बहतर काम करेंगे जब तक 2070 आएगा तब तक हम यहां उन्नत तक्नीक क को डवलब कर चुकेंगे और इस पर रिपोर्ट आप लोगों मैंने पहले भी एनलेसिस किया गुरूप में सेर किया तो आप अपडेट रहते रहिएगा तो आठी के लिए समझाने का प्रयास कर रहा है समसमाई के यह संपाद की प्रिष्ट कि उर्जा संकर जो भारत में उ आप इसे जरूर यूज कीजिएगा देखिए मैंने कुछ दिन पहले भी बोला था कि इरानी मामला जो है जो हिजाब का मामला है भारती हिजाब के मामला जो करनाटक में आया था उसकी बीच मूल अंतर कितना है ध्यान रखिएगा मैंने पहले भी चर्चा किया आज की लेक में देखिए इनके द्वारा भी बोला कहां छिप गया भारत के नारे वादी देखिए करनाटक में जो हिजाब का मामला था वहाँ पर सभी महिला वादी सोच और कटरपंती सोच विचार धारवाले लो बढ़ चड़ के बाते बोल तो मैं नहीं करूंगा पर इरान के मामले में बात जरू कर सकता हूं कि इरान में लगवाई 180 लोगों की मौत हो चुके हैं यहां पर ऐसी कोई घटना नहीं तो फिर भी जो महिला वादी नारी वादी सोच इस संदर में रखते हैं कुछ कटरपंती लोग सोच रखते हैं तो उनका यह बात रखा गया था एक ही मुद्दे पर दो स्टेंड लोग अपनाते हैं यही समस्या का मूल जड़ है अगर नारी वादी विचारधारा यहां अगर कॉंसेप्ट डवलप होता है तो यहां भी होना चाहिए अब भारत का कोई ऐसा संगठन इस संदर में बाते नह पर लगतार नियूज मेंने कभर किया उसी के संदर में अभी से कुमार सींग के जवारा संस्था जो हैं उनके द्वारा बात की गई है तो इनके नियूज को आप जुरूर देखिए गा अंडरलाइन किया हुआ पहले की नियूज को कभर करते हैं कुछ बाते यहां पर दी सारे चीज़ों को अंडरलाइन मेंने कर दिया है तो आप लोग कन्फूज नहीं होईएगा बस अंडरलाइन को अच्छे तरीके से पढ़ लिजेगा चलिए निश्ट बात करेंगे साइद आज का नियू जितना ही था हाँ देखिए केस स्टड़ी यहां पर था बिहार के मामले में इसी को मैं ढूंड़ा था दस साल के उम्र में दर्ज हुआ था केस तैतालिस वर्ष बात दोस्मुक्ति हुआ है तो ध्यान रखिएगा हमारी नियाय बवस्ता पर कितनी बड़ी तमाचा है हमारी लोक्तांतिक प्रक्रियाओं के संदर में भी कितना गंदा मजाक है इससे बेहतर उधारन आपको नहीं मिलेगा केस स्टड़ी के तोर पर ये बेहतर तरीके सा आप लिख सकते हैं और हाल में नियाय बवस्ता में लगतार सुधार के मामले आए हैं सुधार करना चाहती है सरकार भी संस्थाएं भी स्रोच नायले उच नायले सभी संस्थाएं करना चाहती है उसमें ये case study के तोर पर यूज इसे देख सकते हैं लिख सकते हैं जैसे बिहार के बक्सर जिले में इसी तरह का एक मामला हुआ था जहां पर 43 साल पहले एक 10 साल के बालत पर ससस्त्र अधिनियम का मामला दर्ज हुआ था 53 साल के बाद अधिर उम्र में उन्हें अपराज से बनावटी काहाने से दोस्मुक्त कर दिया था कुछ सरकारी एजन्सिया ही इन्हें पकड़ी थी फूलिस पर साथन ही पकड़ा होगा तुरी और कुछ बनावटी फेक न्यूज या फेक एफाई दर्ज कर इन्हें हिरासत में लेता है और इसे जेल में भेद जाया था जो 53 साल के उम्र में इन्हें दोस्मुक्ति देता मंगलवा को किसोर नियाय परिसद इस मामले निश्पादन किया 73 साल बाद सस्त्र अधिनियम के तहट आया फेसला कोट में चर्चा का विश्य जनकारी का नुसर क्या है आगे चीज़ें आप लोग देखिएगा साथ सितंबर 1789 को सस्त अधिनियम के तहट दर्ज किया गया था उस समय बालक की उम्र मात्र दर्श वर्ष थी दस वर्ष पांच महिने अब किसी मामले किसी के साथ मार्पिट अधिन सस्त्र परदसन किया गया था इनके द्वारा अब मामले में चार सेट में बालक को समंधित मुकादमा नुवंबर 12 को खिशोर नियाय परिस्द में पहुचा और मामला अभी 12 से लेकर वर्तमान तक भी चलता रहा और देखिए यहाँ पर क्या हुआ नहीं हुआ ये चीजे नियायक परकिरिया का भाग है पर मैं एक या एस्परेन्ट के तोर पर आपसे अगर कोई पूछे क्या यह युक्ती यूक्त है तो यह कदाचित यूक्ती यूक्त नहीं है इतने छोटे से मामले में किस संस्था को 43 वर्ष लग जाता है तो इससे बुड़ी बात क्या होगी उस संस्था पर उससे बड़ा सर्मनाक ही नहीं हो सकता और सबसे बड़ा की जुआबदे कोन होगा उसकी पूरी जीवन का जो च्छती उसे हुई है मानसिक सारिक और बौधिक रूप से समाज में उसकी प कोई कॉंसेप्ट नहीं है अगर इस परकार की संस्थाएं नकामिक रूप में काम करती तो इसको मुआबजे दिया जाए मैं तो बोलता है ऐसे मामले में हजार करोर रुपया का कम से कम मुआबजा इन लोगों पर लगाने चाहिए जो इस परकार के संस्थाएं कारिकी है त अगर एही चीजें अमरिका में होता ना अमरिका जहां पर नियाय संगत लगता है वहां पर अभी तक पांसो हजाय क्रोड की मुआबजा दंड दिया जा चुका रहता इन संस्थाओं उपर तो जाके तवरित रूप से चीजों को आप देखिए कितनी फेक निउज है फेक पूरी जीवन लोटा सकते हैं नहीं लोटा सकते हैं पर उन्हें वह अंतिम छहमा में वह सुख जरूर दे सकते हैं जिसके अधार पर यह चीजें पुना दुरहाई नहीं जा सकती है तो देखिए जब तक मुआपजा कॉंसेप भारत में सुधर रूप से काम नहीं करेगा तब तक ऐसे जो अनुजलेस जो परसासन में काम करते हैं बोधिकता का ताक पर रख कर तो वह कभी प्रकृति नहीं सुधरेगी और देखिए ऐसा मामला उन्चास साल या पहले की बात नहीं है तालिस साल पहले की बात नहीं है यह आने वाले पचास साल में भी आपको अब देखिए जो अफसीश परवंदन का कार है उस राजी में कभी भी आपको उसमें कोई खामी नजर नहीं तो अब बारह हजार करोड लगा देगे जितना का कार है नहीं उससे ज्यादा जुर्माना तो सरकार सजग होकर काम करती है तो यह बहुत जरूरी है इस परकार के मामलों में तो केस स्टड़ी के तौरपा इसे आप लोग यूज कीजेगा ताकि आने वाले समय में इससे बहतर तरीके से उप्योग कर सके चलिए आज का न्यूज इतना ही कल फिर हम एक न्यूज के साथ मिलेंगे और जो भी चीजे बताए जारे आप लोग उससे सिरियस हो ले सकते हैं जोएन हो सकते हैं चलिए हम लोग फिर बात करेंगे कल ने एक नए निज के साथ तब तक के लिए धन्यवाद जैहिन